नमस्ते, SD Kitchen and Easy Life में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। आज में सुबा-सुबा खाले पिट लहसुन खाने के अधबुत फायदे के बारे में बताऊंगे। आम तर पर लहसुन का इस्तमाल हम खाने का स्वाध बढ़ाने के लिए करते हैं। लेकिन कि आप जानते हैं कि लहसुन की कुछ कली आपके सरीर को हेल्दी रखने के साथ-साथ खतरनाथ पिमार्यों से बचाता है। आयूरवेद में लहसुन के लिए कहा जाता है कि इसके सेवन से आप जवान बने रहेंगे। लहसुन एक प्रकृतिक एंटिबायोटिक की तरह काम करता है। लहसुन में भरपूर मात्रा में बिटमिन C, A और B के साथ-साथ मैंगनेशियम, कैल्सियम, जींक, सेलेनियम पाय जाता है। इसके अलावा इसमें एंटी कैंसर योगिक, इम्म्यूनिटी को तेज करने की छमता के साथ-साथ हर्ट को मजबूत करने के एंटी अक्सिजेंट पाय जाते हैं। खाली पिट लहसुन खाने के फायदे अगर आप रोजाना सुबह खाली पिट दो से तीन लहसुन की कली खाते हैं इसे हर्ट हेल्दी बना रहता है और खून के ठके नहीं जमते हैं। अगर आपको एसेडिटी की समस्या है तो खाना खाते समय पहले निवाले के साथ एक से दो लहसुन को बारी काट लीजिए और थोड़ा सा घी, काली मिर्च और सेंधा नमक के साथ इसे खा लीजिए इससे बहुत ही ज्यादा आपको लाब मिलेगा। लहसुन खाने से कॉलेस्टरोल भी कम होता है। लहसुन में ऐसे अलकाइन पाये जाते हैं जिसे कॉलेस्टरोल को कम करने के साथ लीवर और कैंसर से लहसुन बचाता है। अगर दातों में दर्द हो तो दात दर्द के लिए भी लहसुन राम बान इलाज है लहसुन में एंटि बेक्टेरियल और दर्द निवारक गुन पाये जाते हैं जिसे दर्द में आराम मिलता है इसके लिए आपको एक लहसुन लेना पड़ेगा उसे पीस दीजिए और दात के दर्द वाले जगा पे लगा दीजे इसे कुछ देर के लिए जंजना हट होगी लेकिन थोड़ी देर में दात के दर्द में आराम मिल जाता है लहसुन बलड सुगर को भी कंट्रोल में रखने के लिए आप रोजाना लहसुन का सेवन कर सकते हैं ये सुगर लेवल को कंट्र को भी बाहर निकालता है इसके साथ साथ ब्लड सर्कुलेशन को भी ठीक करता है लैसुन स्वसंतंत्र को भी मजबूत बनाता है लैसुन आपकी स्वसंतंत्र के लिए काफी फायदेमंद है इसका सेवन करने से अस्थमा निमोनिया जुखाम पुरानी सर्दी फेपड़ों में जामा कफ आदिसे निजात और बचाव करता है अगर आपको हाइपर टेंशन की समस्या है तो लैसुन का सेवन आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा लैसुन हमारे इम्म्यूनिटी को भी बढ़ाता है लैसुन में बिटामिन सी बी सिक्स के साथ ऐसे मिनरल्स पाये जा आए जानते हैं लैसुन खाने का सही तरीका क्या है खाली पेट लैसुन का सेवन आप कई तरीके से कर सकते हैं पहला सुबह उड़कर ऐसे ही दो से तीन करी लैसुन का खा सकते हैं दूसरा है आप चाहे तो लैसुन को भून कर भी खा सकते हैं लैसुन की तासिर गरम होती है तो गर्मी की दिनों में आप लहसुन को रात को सूने से पहले पानी में भिगो दीजे फिर सुबह उसे खाईए अगर आपको लेसुन का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है लेसुन बेस्वाद लगता है तो आप लेसुन की कली को थोड़े से घी में भून कर लेसुन में हलका सा सेंधा नमक डाल कर खाईए इसे लेसुन का टेस्ट थोड़ा अच्छा हो जाता है और इसे आप असानी से खा सकते हैं अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद